हेलो एंड गुड मॉर्निंग दोस्तों, आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं बिटकॉइन के बारे में। बिटकॉइन का चार्ट यहाँ पे देखेंगे और बताएंगे नेक्स्ट मूव इसका क्या हो सकता है, क्योंकि अगर आप बिटकॉइन का चार्ट देखो तो थर्टी थाउजेंड डॉलर का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल बार बार ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है। तो जानेंगे इस वीडियो में क्या हो सकता है इसका नेक्स्ट लेवल। कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं, न्यूज़ हैं, उसके बारे में भी बताएंगे। bitcoin etf से भी रिलेटेड कुछ पॉजिटिव न्यूज़ आ रही है, उसके बारे में भी आपको इस वीडियो में पता चलेगा। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे आपको ऐसे वीडियोस देखने को मिलते रहें। सबसे पहले तो आप सभी भाइयों को बहुत बहुत थैंक्स, क्योंकि हमारे सत्येंद्र पाल भाई का अकाउंट जो है वो डिसेबल हो गया था। उनके लगभग दो बिटकॉइन यहाँ पे पड़े हुए थे, पर आप लोगों के प्यार और सपोर्ट से उनका अकाउंट वापस आ गया है, उन्हें उनका पूरा फंड वापस मिल गया है एज इट इज़, और वो लॉगिन भी अब कर पा रहे हैं। अगर आपके साथ में भी ऐसी कोई प्रॉब्लम होती है तो आप हमें यहाँ पे Twitter पे फॉलो कर सकते हैं, ट्वीट कर सकते हैं, टेलीग्राम में बता सकते हैं, जिससे हम आपकी यहाँ पे हेल्प कर सकें। देखो, हेल्प मैं नहीं करता हूँ, सब आप लोगों की मदद से ही होता है, बट यही है कि आप लोगों का साथ रहेगा तो हम किसी की भी हेल्प यहाँ पे कर सकते हैं। तो भाई का यहाँ पे अकाउंट जो है वापस आ गया है और इसके लिए भाई को बहुत बहुत शुभकामनाएं। अच्छी ट्रेडिंग करें और बढ़िया यहाँ पे प्रॉफिट करें। सबसे पहले यहाँ पे बात कर लेते हैं मार्केट अभी कैसा चल रहा है। तो यहाँ पे देखो, मार्केट में अभी अगर आप देखो तो मिला जुला सिग्नल ही है, बहुत ज़्यादा कॉइन्स ना अप है ना डाउन है, क्योंकि बिटकॉइन वापस से थर्टी थाउजेंड के लेवल को लगभग टेस्ट कर गया था। कल रात में भी यहाँ पे एक डंप आया था, जिसमें अगर आप देखो तो उनतीस हज़ार छः सौ साठ के करीब में बिटकॉइन टेस्ट कर गया था, पर अभी थर्टी थाउजेंड के ऊपर ही चल रहा है। और हमने आपको लाइव में बताया था कि बिटकॉइन का फियर एंड ग्रीड इंडेक्स बहुत ही ज़्यादा हाई पे चल रहा है, ग्रीड पे चल रहा है, तो इसमें यहाँ पे वेल्स जो है डेफिनेटली डंप कर सकते हैं। साथ ही अगर एक और इंडिकेशन यहाँ पे देखें तो बहुत ही ज़्यादा अभी भी लॉन्ग्स ओपन है। यहाँ पे अगर आप देखो टोटल 85 मिलियन के लॉन्ग्स यहाँ पे ओपन है और ओवरऑल देखा जाए तो 73% लॉन्ग्स लोग यहाँ पे लेके बैठे हुए हैं। तो इसके कारण एक और इंडिकेशन ये लग रहा है कि वेल्स जो है मार्केट को थोड़ा सा मैनिपुलेट करेंगे। और लिक्विडेशन का सिलसिला तो आप देख ही रहे हैं, चल ही रहा है कंटिन्यू। यहाँ पे लॉन्ग्स और शॉर्ट दोनों लिक्विडेट हो रहे हैं। पहले शॉर्ट्स लिक्विडेट हुए, अब यहाँ पे लॉन्ग्स लिक्विडेट किए जा रहे हैं। तो ये दोनों इंडिकेशन यहाँ पे अगर देखें तो वो नेगेटिव साइड में ही दिखाई यहाँ पे दे रहा है। अगर हम बिटकॉइन का चार्ट यहाँ पे देखें तो हमने उस दिन लाइव में आपको बताया था कि देखो बिटकॉइन ने ये बुलिश पेनेंट को ब्रेकआउट तो कर दिया है, पर ये रीटेस्ट करके और फिर यहाँ से बाउंस कर जाता है, थर्टी वन थाउजेंड को होल्ड करता है, तो बिटकॉइन के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। और अगर थर्टी थाउजेंड सेवन हंड्रेड इसके नीचे यहाँ पे निकल जाता है तो थोड़ा सा रिस्की हो सकता है। थर्टी थाउजेंड अगर यहाँ पे ब्रेक करे तो आपको अल्ट कॉइन में थोड़ा सा सेफ हो जाना है, क्योंकि फिर अल्ट कॉइन और ज़्यादा यहाँ पे डंप कर सकते हैं, उनमें और भी ज़्यादा क्रैश देखने को मिलेगा। और वैसे अगर आप देखो तो कल रात में गिर तो गया था, पर फिर से वापस से रिकवर करते हुए नज़र आ रहा है, क्योंकि बिटकॉइन को अच्छा खासा यहाँ पे सपोर्ट मिल रहा है थर्टी थाउजेंड के आसपास में, डेढ़ सौ बिटकॉइन की बाय वॉल लगी है। फिर उसके बाद में अगर आप देखो तो बड़ा सपोर्ट लेवल उनतीस हज़ार पाँच सौ के आसपास है, तीन सौ बिटकॉइन की बाय वॉल यहाँ पे लगी है। तो देखो अभी यहाँ पे अगर हम देखें चार्ट में तो क्लियर ये समझ में आ रहा है कि इस सपोर्ट लेवल को थर्टी थाउजेंड डॉलर के सपोर्ट लेवल को बार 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 टेस्ट कर रहा है। और जब कोई चीज़ बार बार सपोर्ट लेवल को टेस्ट करती है तो अक्सर ये देखा जाता है कि ये सपोर्ट लेवल ब्रेक कर जाता है। और अगर ये ब्रेक करेगा तो नेक्स्ट जो इसको सपोर्ट है वो कहाँ मिलेगा, वो इसे यहाँ पे मिल सकता है हंड्रेड डेली मूविंग एवरेज के पास में, जो कि है लगभग अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ के आसपास में। थर्टी थाउजेंड डॉलर यहाँ पे अगर ब्रेक कर जाए तो आपको अल्ट कॉइन से थोड़ा सा सेफ हो जाना है, स्टॉप लॉस लगा लेना है और यहाँ पे आपको उनसे या हो सके तो निकल भी जाना है, क्योंकि यहाँ पे फिर अल्ट कॉइन पाँच से दस परसेंट और गिर जाएंगे। वैसे देखो बहुत सारे अल्ट कॉइन डिप में अवेलेबल हैं, तो अगर आप उनको बाय करके स्पॉट में होल्ड करते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर टेन एक्स ट्वेंटी एक्स का लेवरेज अगर लेके आपने लॉन्ग ऑन का रखा है तो फिर आपके लिए रिस्की हो सकता है, इसलिए थोड़ा सा सेफ रहिएगा। अगर आप यहाँ पे देखो तो कंटिन्यू पाँच दिनों से रेड कैंडल ही बन रही है और बिटकॉइन रेड कैंडल ही यहाँ पे प्रिंट करता हुआ नजर आ रहा है। अब हो सकता है कि एक कैंडल में, एक या दो दिन की कैंडल में बिटकॉइन एकदम से धड़ाम से विक मारे और फिर ऊपर की ओर आए, इसलिए आपको अभी थोड़ा सा सेफ रहना चाहिए। मेरा जो नेक्स्ट टारगेट है अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ के आसपास में मैं देख रहा हूँ, थर्टी थाउजेंड ब्रेक करके एक दो दिन उसके नीचे अगर रहता है, स्टे करता है, तो फिर यहाँ पे हम नीचे की ओर जा सकते हैं। वैसे अगर आप देखो तो इस ट्रेंड लाइन को भी अभी ये बिटकॉइन सपोर्ट यहाँ पे लेता हुआ नज़र आ रहा है, तो ये बिटकॉइन के लिए अच्छा है कि ये जो नीचे की ट्रेंड लाइन है इसको सपोर्ट बना के यहाँ से बाउंस कर जाए तो अच्छा रहेगा। बिटकॉइन को अगर ऊपर जाना है तो इसे वापस से थर्टी वन थाउजेंड के ऊपर निकलना पड़ेगा, तभी बिटकॉइन के लिए सेफ रहेगा। अदरवाइज हम किसी भी समय बिटकॉइन में नीचे की ओर यहाँ पे डंप देख सकते हैं। अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ के करीब का टारगेट मेरा यहाँ पे रहने वाला है। तो ये थी दोस्तों बिटकॉइन की अपडेट। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। सेफ रहिएगा और सुरक्षित रहिएगा, क्योंकि देखो ग्रीड भी ज़्यादा है, दूसरा यहाँ पे बहुत बड़े बड़े लॉन्ग्स भी लगे हुए हैं, तो ये और ज़्यादा रिस्की हो जाता है, यहाँ पे डंप होने के चांसेस बहुत ज़्यादा यहाँ पे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट दोस्तों अगर हम यहाँ पे बात करें तो 15 जुलाई को आपको हमने DexCheck IDO के बारे में यहाँ पे इन्फॉर्म किया था। ये प्रोजेक्ट इंक्यूबेटेड बाय है चेन जीपीटी और ऑडिटेड बाय है सार्टिक। तो ये आज टोकन सेल पे आ रहा है, पब्लिक सेल पे आ रहा है ये सीडीफाई के प्लेटफॉर्म पे। तो यहाँ पे आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसके लिए आपको हमने सारी प्रोसेस पहले ही बताई हुई है कि कैसे आपको इसमें पार्टिसिपेट करना है और क्या-क्या प्रोसेस रहती है। एस फंड को बाय करके स्टैक करना होता है और आप उसकी एवज में जितने भी आप ज़्यादा एस फंड यहाँ पे स्टैक करेंगे उतने ज़्यादा आपको एलोकेशन मिलने के चांस होते हैं। तो इस आईडीओ को ज़रूर यहाँ पे ट्राई कीजिएगा, अगर मिल जाए तो बहुत ही बढ़िया रहेगा, क्योंकि इस आईडीओ की, इस कॉइन की जो सप्लाई है वो बहुत ही कम है, 25 लाख ही है सप्लाई, 0.01 BUSD इसका प्राइस होने वाला है। तो आगे चल के बढ़िया रिटर्न दे सकता है, तो इस पर नज़र रखिएगा। प्रोजेक्ट काफ़ी अच्छा है, ये एक रेवोल्यूशनरी crypto ट्रेडिंग एक तरीके से प्लेटफॉर्म है। यूनिक एआई टूल की मदद से आप यहाँ पे इसके थ्रू जो है ट्रेड कर सकते हैं और बढ़िया प्रॉफिट यहाँ पे कर सकते हैं। तो इस पर आपको नज़र रखनी है। ये आज से अभी ठीक जो है सात घंटे बाद जो है इसकी token sale, public sale start होने वाली है, तो इसमें आप पार्टिसिपेट कर लीजिएगा, बहुत ही बढ़िया रहेगा। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे बात करें तो XRP के बारे में एक बढ़िया न्यूज़ निकल के सामने आई है। जज सारा नेटबर्न ने ऑर्डर दिया है both Ripple and SEC to agree on three mutually convenient dates to schedule a settlement. तो यहाँ पे सेटलमेंट की बातें अब आ गई है, जो कि बहुत ही बढ़िया है ripple के लिए। आगे चल के एक बढ़िया यहाँ पे पॉजिटिव इम्पैक्ट मार्केट में इससे पड़ सकता है, दोनों ही सेटलमेंट करने जा सकते हैं। तो एक बढ़िया न्यूज़ इसके तरफ से आ रही है। साथ ही यहाँ पे अगर हम बात करें गैरी गेंसलर की, तो वो भाई तो डिसअपॉइंटेड रहेगा ही कि XRP क्यों बाहर निकल गया, क्यों SEC के खिलाफ जो है वो विन कर गया, तो उसे बहुत ही बुरा लग रहा है। पर उनका एक हिंट और भी है कि यहाँ पे more crypto industry enforcement future में देखने को मिल सकते हैं। अब ये वही वाली बात है ना, खिसियाई बिल्ली खम्मा नोचे, तो आगे चल के और भी ज़्यादा ये प्रॉब्लम कर सकते हैं। crypto से रिलेटेड जो भी प्लेटफॉर्म्स हैं उनको यहाँ पे कुछ ना कुछ लीगल नोटिस और लॉ सूट ये वो फाइल हो सकता है, तो इन्होंने ये हिंट दिया है। पर भाई बहुत ही डिसअपॉइंटेड है कि XRP कैसे आगे निकल गया और SEC से कैसे ये जो है विन कर गया। तो ये एक न्यूज़ निकल के सामने आ रही है। साथ ही यहाँ पे अगर हम बात करें ETF से रिलेटेड, तो वेलकरी का एक और ETF, इसके पहले यहाँ पे ब्लैक रॉक का जो ETF था वो यहाँ पे SEC ने एक्नॉलेज किया था। एक्नॉलेज करने का मतलब ये नहीं है कि वो अप्रूवल हो गया, अप्रूवल की भी डेट आपको हम बताएंगे कब हो सकता है कब नहीं होगा। तो यहाँ पे इसे भी यहाँ पे एक्नॉलेज कर लिया है। और अच्छी बात यह है कि ये वेलकरी ने पहले जो कॉइन बेस था, इनका जो एक्सचेंज था, उसको यहाँ पे चेंज करके नैस्डैक कर लिया है। साथ ही इनका जो सिंबल होने वाला है वो BRRR होने वाला है। नेक्स्ट अगर और हम यहाँ पे बात करें तो देखो इसके पहले SEC ने ब्लैक रॉक के बिटकॉइन स्पॉट bitcoin ETF को एप्लीकेशन को रिव्यू के लिए यहाँ पे एक्नॉलेज किया था। ये भी एक पॉजिटिव न्यूज़ आई थी, 16 तारीख की न्यूज़ थी। अब यहाँ पे दूसरा भी यहाँ पे एक्नॉलेज कर लिया गया है। और भी अगर यहाँ पे ETFs की बात करें तो देखो इतने सारे ETFs हैं जो यहाँ पे डे बाय डे जो है यहाँ पे फिल हो गए हैं। बहुत सारे लोगों ने तो फाइलिंग कर दिया है क्योंकि ये रिजेक्ट हो गए थे किस कारणों से। यहाँ पे इन्होंने एक्सचेंजेस को शायद यहाँ पे जो है वो नहीं डाला था, सही एक्सचेंज यहाँ पे चूज़ नहीं किया था, जिसके कारण शायद ये इन्होंने वापस से रिफाइलिंग करी है। और कई बार ये रिजेक्ट भी हो जाते थे। तो अब यहाँ पे ब्लैक रॉक के ETF के बाद में वापस से सबके सब ने रिफाइलिंग यहाँ पे कर दी है। अब यहाँ पे टोटल अगर आप देखो तो लगभग 8 बिटकॉइन यहाँ पे ETF हो गए हैं। और यहाँ पे आप इनकी डेटें देख सकते हो कि फर्स्ट डेडलाइन कब है, सेकंड कब है, थर्ड कब है, फाइनल कब है। तो यहाँ पे देखो 4 डेडलाइन है। इन 4 डेडलाइन में SEC को इन्हें अप्रूव करना ही पड़ेगा या रिजेक्ट करना पड़ेगा। तो पहली डेडलाइन यहाँ पे आप देख सकते हो 9वें महीने में यहाँ पे है, उसके बाद में 10वें महीने में, फिर यहाँ पे जनवरी में और उसके बाद में मार्च में यहाँ पे लास्ट डेडलाइन है जो कि हॉल्विंग के ठीक एक महीने पहले है। और देखो अगर इनमें से कोई भी बिटकॉइन का ETF, स्पॉट ETF यहाँ पे अप्रूवल होना स्टार्ट हो गया तो एक महीने पहले ही यहाँ पे बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ आएगी। और इसके ठीक एक महीने बाद यहाँ पे अगर आप देखो तो यहाँ पे बिटकॉइन की हॉल्विंग है, 15 अप्रैल 2024 को यहाँ पे हॉल्विंग है और यहाँ पे मार्च में 16 मार्च को यहाँ पे लास्ट डेडलाइन है। तो हो सकता है इन तीन डेडलाइन पे यहाँ पे अप्रूवल ना दिया जाए, पर लास्ट डेडलाइन पे अप्रूवल मिल जाए और यही बिटकॉइन के पंप का बड़ा कारण भी बन सकता है। तो यहाँ पे एक महीने बाद बिटकॉइन की हॉल्विंग है, तो यहाँ पे आपको बहुत ही ध्यान रखना है। बिटकॉइन की हॉल्विंग के पहले पहले आपको डिप में एक मौका ज़रूर मिलेगा, उस पर आपको मिस आउट नहीं करना है, बाय कर लेना है और होल्ड करके रखना है, क्योंकि बिटकॉइन में बढ़िया रिटर्न मिलेगा और नेक्स्ट बुल मार्केट में हो सकता है कि और ज़्यादा आपको ये पंप होता हुआ दिखाई दे। इस बार हो सकता है एक लाख या एक लाख बीस हज़ार डॉलर भी ब्रेक कर जाए। तो ये थी दोस्तों important news update. I hope आपको न्यूज़ अपडेट अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करके जाना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.